हिमाचल में सरकार के द्वारा लिएगे कर्ज को लेकर राजनीती गर्मा गई है हिमाचल के स्रीयम जैराम ठाकुर द्वारा कॉंग्रिस पर 45,500 करोड रुपे का कर्ज में ड्वोने के आरोब पर युवा कॉंग्रिस अध्यक्ष और विधायक विक्रम आदिश्टि सिंग ने पलटबार किया है उन्होंने कहा कि ये कर्ज पहले से चला आ रहा है जब कॉंग्रिस ने सत्ता संभाली थी उस समय पूर्वर धूमल सरकार ने 28-30,000 करोड रुपे का कर्ज छोड़ा था उन्होंने ये भी कहा कि कॉंग्रे सरकार को दिल्ली की सरकार से मदद नहीं मिली लेकिन अब यहां की वीजेपी सरकार को चाहिए कि केंदर से अधिक से अधिक मदद ले और यहां के विकास कारें में गती लाए वहीं विक्रम आदित्य सिंग का कहना है कि सीम जैराम ठाकूर ने पूर्व सीम वीर्भदर सिंग और प्रेम कुमार धूमल से मुलाकात कर एक अच्छा संकेत दिया है और इससे लगता है कि प्रदेश की राजनीती सही और सकारात्मक दिशा में जाएगी और राज्य में विरोध और बदले की भावना से कारे करने की राजनीती नहीं होगी विक्रम आदित्य ने कहा कि पार्टी में होल टाइमर के एडिट होंगे तो वे बीजेपी के मुकाबले संगठन खड़ा कर पाएंगे उनका कहना था कि इस संबन में उन्होंने पार्टी के राष्ट्य अध्याक श्राहुल गान्थी के साथ भी चार्चा की है जिस तरह से एक dedicated force उसमें काम करती है जिनका एक बहुत बड़ा रोल बीजेपी की सरकार को बनाने में रहा है एक जगा बना रही है वो आने वाले समय में एक शूब संकेत नहीं है उस्तों इसको काउंटर करने के लिए हमें जो है पार्टी के अंदर एक dedicated force बनाने के आवशकता है उसके बारे में मैंने हमारे राष्ट्रे रिद्रक्षे भी बात करी है और उन्हेंने मुझे पूरा विश्वास दिया है कि इस पे हम जल्दी से जल्द कोई कारेवाई करेंगे शिम्ला से अनीश च्वहान की रिपोर्ट